तो चलिए देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है। हमको एक ए मैट्रिक्स दे रखी है, ठीक है, और हमसे बोला है कि इसको एक्सप्रेस करना है as a sum of symmetric and skew symmetric matrix, ठीक है। तो बताओ अगर एक ए मैट्रिक्स दिया रहता है तो उससे हमें एक symmetric matrix निकालना है, कौन सा, एक symmetric matrix, और एक हमें निकालनी है skew-symmetric matrix. तो देखो इसका बेस्ट तरीका क्या होता है, चलो मैं बताता हूँ आज। जब हमारे पास ए मैट्रिक्स तक दे रखी होती है तो symmetric निकालने का सबसे बेस्ट तरीका होता है कि ए और उससे उसके ट्रांसपोज का सम, ठीक है, और skew-symmetric का होता है ए माइनस ए ट्रांसपोज, मतलब कि ट्रांसपोज से उसका सब्ट्रैक्शन, ठीक है। तो अच्छा बताओ अगर मेरे को ए को इनके टर्म्स में अगर लिखना है तो कैसे आ जाएगा। देखो इन दोनों को प्लस करके देखो क्या बन रहा है, तो यहाँ आ जाएगा अपना A plus A transpose plus A minus A transpose. तो देखो ये क्या बन रहा है, देखो ए ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज कट जाएगा, ये अपना टू ए आ जाएगा कुछ, ठीक है। अगर मैं इसको वन बाई टू से डिवाइड कर दूँ, इसको यहाँ से भी और यहाँ से भी, तो देखो क्या आ गया, ये ए के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो देखो मैं ए को कैसे लिख सकता हूँ, ए को मैं ये लिख सकता हूँ, देखो हाफ ऑफ इससे लिख रहा हूँ, देखो यहाँ पे ये है ना, इससे लिख रहा हूँ यहाँ पे, तो half of A plus A transpose plus half of A minus A transpose, ठीक है। तो देखो इससे क्या होगा, यहाँ पे ये अपना symmetric matrix बन जाएगा और यहाँ पे ये अपना skew-symmetric बन जाएगा, ठीक है। तो ये ए अपना इसके टर्म्स में आ जाएगा, ठीक है, आ, ये एक symmetric और skew-symmetric में, ठीक है। तो चलो फटाक से ए ए ए क्या है पहले बताओ, फिर उसके बाद ए ट्रांसपोज निकाल लेंगे। तो ए है अपना one minus six minus four three eight six और फाइव थ्री फाइव, है ना। तो चलो फटाक से अब ए ट्रांसपोज निकाल लेते हैं, क्या होगा। तो ए ट्रांसपोज होगा अपना वन माइनस सिक्स माइनस फोर, फिर आ जाएगा थ्री एट सिक्स और फाइव थ्री फाइव। चलो ट्रांसपोज तो सबको निकालना आता ही होगा, है ना। तो चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो अब ए प्लस ए ट्रांसपोज और ए माइनस ए ट्रांसपोज निकाल लेते हैं। तो बताओ ए प्लस ए ट्रांसपोज कितना होगा, तो ए प्लस ए ट्रांसपोज हो जाएगा हमारा, तो इन दोनों का समीशन करो, देखो क्या बन जाएगा, तो वन प्लस वन टू आ जाएगा, three minus six minus three हो जाएगा, फाइव माइनस फोर वन हो जाएगा, है ना। अब देखो minus six minus three minus three हो जाएगा, एट प्लस एट सिक्सटीन हो जाएगा, और थ्री माइनस सिक्स अपना क्या बन जाएगा, थ्री माइनस सिक्स अपना बन जाएगा यहाँ पे माइनस थ्री, और आ जाएगा माइनस फोर माइनस फाइव अपना आ जाएगा। देखो माइनस फोर प्लस फाइव कितना हो जाएगा, माइनस फोर प्लस फाइव, अच्छा यहाँ देखो यहाँ सब मैंने गलती से माइनस कर दिया, थ्री प्लस सिक्स हो जाएगा तो यहाँ नाइन आएगा, ठीक है नाइन, और यहाँ माइनस फोर प्लस फाइव अपना वन हो जाएगा, और सिक्स प्लस थ्री अपना नाइन हो जाएगा, और फाइव प्लस फाइव अपना हो जाएगा टेन, ठीक है। तो देखो ये अपना symmetric matrix है क्या, तो देखो माइनस थ्री का माइनस थ्री है, वन का यहाँ पे देखो वन है, और नाइन का नाइन है। तो सर ये हमारा symmetric matrix तो है, ठीक है। अब चलो skew-symmetric के लिए देख लेते हैं, ए माइनस ए ट्रांसपोज कैसे आएगा, क्या आएगा।
तो चलो अब इन दोनों का माइनस करो, इसका और इसका एक दूसरे का माइनस करो तो देखो वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। थ्री प्लस सिक्स अपना नाइन हो जाएगा, प्लस इसलिए बोला देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, है ना, यहाँ पे माइनस सिक्स में तो थ्री प्लस सिक्स नाइन हो जाएगा। सिमिलरली देखो यहाँ भी फाइव प्लस फोर नाइन हो जाएगा, और फिर देखो यहाँ पे अपना माइनस नाइन आएगा, है ना, और यहाँ देखो जीरो आएगा, और देखो यहाँ देखो थ्री माइनस सिक्स अपना माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अपना माइनस नाइन आएगा, कर लो minus four minus five minus nine हो जाएगा, ठीक है। और देखो यहाँ पे कितना आ रहा है, सिक्स माइनस थ्री अपना यहाँ पे थ्री आ रहा है, और यहाँ पे फाइव फाइव जीरो आ रहा है। तो देखो ये क्या अपना skew symmetric है, देखो डायगोनल सारे जीरो है, देखो माइनस नाइन का नाइन है, माइनस नाइन का फिर नाइन है, और थ्री का माइनस थ्री है। तो ये अपना, हाँ सर ये skew symmetric तो है। तो चलो अब इसको ए के ए के टर्म्स में एक्सप्रेस कर देते हैं, इसमें पुट कर देते हैं इस वाली इक्वेशन में, है ना। तो चलो करते हैं। तो अपना ए क्या हो जाएगा, half of A plus A transpose. तो ए प्लस ए ट्रांसपोज की वैल्यू रख दो, ये है ना ऊपर वाली just two minus three one minus three sixteen nine one nine ten, है ना, plus half of A minus A transpose की वैल्यू रख दो आप। ए माइनस ए ट्रांसपोज क्या है, जीरो नाइन नाइन, यहाँ आ जाएगा minus nine zero minus three, यहाँ आ जाएगा माइनस नाइन थ्री जीरो, ठीक है। अब देखो अब ए को तो देखो ये ए, अब चाहो तो आप इसमें वन बाई टू इसमें डिवाइड करके भी लिख सकते हो और चाहे ऐसे भी छोड़ सकते हो। तो देखो अपना एक symmetric matrix का और एक skew symmetric matrix दोनों के दोनों में अपना ए अपना एक्सप्रेस हो गया, ठीक है। तो अपना क्वेश्चन यहाँ खत्म हो गया।